स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel math kingmaker concept पे फोकस। आज हम एक बिल्कुल ब्रांड न्यू सीरीज आपके सामने लेके आ रहे हैं, that is arithmetic series. Arithmetic series को हमने तीन लेवल में डिवाइड किया है, level 1, level 2, level 3। Level 1 उन लोगों के लिए है जिन लोगों ने mathematics को कभी छुआ नहीं है, भूल चुके हैं बिल्कुल mathematics, उन लोगों के लिए हम LEVEL 1 सीरीज़ लेके आ रहे हैं। LEVEL 2 सीरीज़ थोड़ा सा और इंटरमीडिएट लेवल की सीरीज़ है। LEVEL 3 सीरीज़ बिल्कुल हाई फाई सीरीज़ है, जो आप competitive exams की तैयारी कर रहे हो उन competitive exams की तैयारी को कैसे, सबसे पहले लेकिन आपको LEVEL 1 LEVEL 2 देखना बहुत ज़रूरी है, तभी आपको LEVEL 3 समझ में आएगा। और इसको मैंने बहुत ही कम टाइम फ्रेम में डिसाइड किया है, कम, कम टाइम फ्रेम में ही आपके लिए इसको बनाया है, ठीक है। तो LEVEL 1 बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है और अच्छे से इस लेक्चर को देखिए, लास्ट तक देखिए तो आपको पूरा का पूरा कंसेप्ट आपको समझ आएगा। और LEVEL 2 पे तब जाएं जब आप LEVEL 1 कंप्लीट कर चुके हैं, और LEVEL 3 पे तब जाएं जब आप दोनों लेवल, LEVEL 1 और LEVEL 2 कंप्लीट कर चुके हैं, तभी आप LEVEL 3 पे जाएंगे तो आपको मोस्ट ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट आपको होगा, ठीक है। Divisibility टेस्ट के बारे में, Divisibility टेस्ट का मतलब क्या है कि कोई भी नंबर 2 से डिवाइड हो जाए इसका क्या क्राइटेरिया है, 3 से डिवाइड हो जाए इसका क्या क्राइटेरिया है, 4 से डिवाइड हो जाए उसका क्या क्राइटेरिया है। तो ये मैंने नंबर्स लिखे हैं, जिन जो अभी मैं तरीके बताने वाला हूँ उससे आप चेक कर सकते हैं कि जो गिवन नंबर है वो इनसे डिवाइड हो जाएगा या नहीं हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। तो सबसे पहले हम Divisibility टेस्ट 2 का चेक करते हैं। 2 का डिविजिबिलिटी का मतलब क्या है कि कोई भी नंबर है उसके पीछे अगर 0 या उसका यूनिट प्लेस डिजिट अगर 0 2 4 6 8 अगर इनमें से कोई भी है तो वो नंबर 2 से डिवाइड हो जाएगा। जैसे 22, इसका लास्ट डिजिट कितना है, 2 है। 6 2 6 8, इसका लास्ट डिजिट कितना है, 8 है। तो ये नंबर क्या है, 2 से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो ये 2 से Divisibility टेस्ट हुआ। उसके बाद अभी हम Divisibility टेस्ट देखते हैं 3 का। 3 का Divisibility टेस्ट बहुत सिंपल है कि जैसे मान लो कोई नंबर लिखा है आपका 1 2 3, 123 नंबर है, तो क्या करना है हमें, इसके डिजिट का सम कर दो। 1 प्लस 2 प्लस 3 कितना आ गया, 6 आ गया। तो क्या 6 3 से डिविजिबल है? बिल्कुल है। 3 2 ज़ा 6, इससे डिवाइड करके 2 आ जाएगा, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि अगर आपको 3 से डिविजिबिलिटी चेक करनी है तो सबसे पहले क्या करो, उन नंबर्स को ऐड कर दो, ऐड करके 3 से डिवाइड करके देखो, तो डिवाइड अगर वो हो रहा है तो वो नंबर भी 3 से डिवाइड हो जाएगा, अदरवाइज नहीं होगा। चलो एक और एग्जांपल देख लेते हैं। 6 5 9, इसको देखते हैं 3 से डिवाइड हो जाता है कि नहीं। तो 6 प्लस 5 प्लस 9 कितना हो गया, 20 हो गया। तो क्या 23 से डिवाइड हो जाएगा? नहीं होता है। इसका मतलब क्या है कि ये जो नंबर है वो 3 से डिवाइड नहीं होगा। 4 का Divisibility टेस्ट, 4 का Divisibility टेस्ट कैसे करेंगे? देखो कोई भी नंबर ले लो, उसके लास्ट के दो डिजिट पे डिपेंड करेगा 4 से डिवाइड होगा कि नहीं होगा। जैसे 1 2 5 फोर ज़ीरो, ठीक है। एक नंबर ये ले लिया हमने, एक नंबर लिया टू फाइव सिक्स ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। तो अब इसको देखना है हमें कि फोर से डिवाइड होता है कि नहीं होता है। टू थ्री सिक्स वन सिक्स, ठीक है। अब इसको फोर से डिविजिबिलिटी चेक कैसे करेंगे, तो यहाँ हमें क्या ध्यान देना है, लास्ट की टू डिजिट पे ध्यान देना है, बस लास्ट की टू डिजिट पे ध्यान देना है। तो अगर वो लास्ट की टू डिजिट या तो ज़ीरो ज़ीरो हो, पहला केस क्या है कि या तो ज़ीरो ज़ीरो हो, दूसरा केस क्या है कि divisible by four, divisible by four. तो अगर इन दोनों में से कोई भी कंडीशन फॉलो हो रही है सो वो नंबर फोर से डिवाइड हो जाएगा। जैसे यहाँ पे फोर्टी है तो forty is divisible by four, four से डिवाइड हो जाएगा। यहाँ पे जीरो जीरो है तो सोचने की जरूरत ही नहीं है। यहाँ पे सिक्सटीन है तो ये नंबर भी फोर से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। अभी बात करते हैं हम फाइव से डिविजिबिलिटी टेस्ट की। फाइव का डिविजिबिलिटी टेस्ट बहुत सिंपल है। किसी भी नंबर का अगर आखिरी की यूनिट या तो ज़ीरो हो या फाइव हो तो वो नंबर फाइव से डिवाइड हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल वन टू फाइव ज़ीरो, इसकी लास्ट डिजिट कितनी है, ज़ीरो है। वन टू सिक्स फाइव, इसकी लास्ट डिजिट कितनी है, फाइव है। तो ये डिवाइड करके देख सकते हो आप, नंबर फाइव से डिवाइड हो जाएगा। तो हम नंबर देखते ही बता सकते हैं कि नंबर जीरो से डिवाइड, ये नंबर फाइव से डिवाइड होगा कि नहीं होगा। अब बात करते हैं सिक्स की। तो सिक्स के जो फैक्टर होते हैं, सिक्स क्या होता है, सिक्स होता है टू इंटू थ्री। तो कोई नंबर अगर टू से भी डिवाइड हो रहा है और थ्री से भी डिवाइड हो रहा है तो वो नंबर सिक्स से डिवाइड हो जाएगा। दोनों से डिवाइड होना पड़ेगा, टू से भी डिवाइड होना पड़ेगा और सिक्स से भी डिवाइड होना पड़ेगा। जैसे मैं एक नंबर लिखता हूँ सिक्स सिक्स जीरो, तो सिक्स सिक्स जीरो देखो सबसे पहले टू से चेक करेंगे, टू से डिवाइड होगा कि नहीं होगा। तो ये नंबर लास्ट में डिजिट जीरो है तो जीरो है मतलब टू से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। अब थ्री का डिविजिबिलिटी टेस्ट करेंगे तो इसको ऐड कर लेंगे यूनिट इनकी नंबर्स को, तो नंबर कितने आ गए, ट्वेल्व आ गए। ट्वेल्व भी थ्री से डिवाइड हो जाता है, ठीक है। तो ये नंबर जो है वो टू से भी डिवाइड होना चाहिए और थ्री से भी डिवाइड होना चाहिए, दोनों से डिवाइड होगा तो ही वो सिक्स से डिवाइड होगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका सिक्स का डिविजिबिलिटी टेस्ट। अब देखो सेवन का डिविजिबिलिटी टेस्ट, सेवन का डिविजिबिलिटी टेस्ट थोड़ा सा डिफिकल्ट है बट इजी है अगर याद रखोगे। जैसे हमें चेक करना है वन फोर फाइव सिक्स टू, इसको सेवन से डिवाइड हो रहा है कि नहीं हो रहा है वो हमें चेक करना है। तो सेवन से डिवाइड होने का तरीका क्या है कि जो इसकी लास्ट की डिजिट है, इस लास्ट डिजिट को मल्टीप्लाई बाई टू कर दो, ठीक है, और उसको यहाँ लिख दो। कितना आया, टू मल्टीप्लाई बाई टू कितना आया, फोर आया, माइनस कर दिया हमने, तो कितना आया ये टू फाइव फोर वन। अब फिर क्या करोगे, फिर इसको टू से मल्टीप्लाई करोगे, तो टू से मल्टी लास्ट डिजिट को, खाली लास्ट डिजिट को करना है हमें मल्टीप्लाई, टू को टू से मल्टीप्लाई करा कितना आया, फोर आया, तो इसको माइनस कर दो, ये आया वन फोर वन, ठीक है। अब लास्ट डिजिट को फिर टू से मल्टीप्लाई करना है तो कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, इसको माइनस कर दो, फोर माइनस टू कितना आ गया, टू आ गया, और यहाँ आ गया ट्वेल्व। तो क्या ट्वेल्व सेवन से मल्टीप्लाई हो जाता है? नहीं होता है। तो अगर ये नंबर जो लास्ट में बचेगा सबसे छोटा नंबर, अगर वो सेवन से मल्टीप्लाई होता है तो ये डिजिट, ये जो नंबर है ये भी सेवन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, अदरवाइज नहीं होगा। और भी एक तरीका मैं बताता हूँ सेवन का चेक करने का तरीका, कि कोई भी नंबर, एक तरीका तो ये हो गया, लेकिन एक तरीका और भी है। कोई भी नंबर अगर सिक्स टाइम्स रिपीट हो रहा है, जैसे one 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 one, ये नंबर क्या है, एक ही नंबर सिक्स टाइम रिपीट हो रहा है, तो ये भी सेवन से डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, ये भी सेवन से डिवाइड हो जाएगा, ये सेकंड कंडीशन। और किसी नंबर की अगर तीन डिजिट हैं, जैसे one two three one two three, इसकी तीन तीन डिजिट जो है वो रिपीट हो रही हैं, तो तीन तीन डिजिट अगर रिपीट होती हैं तो वो नंबर भी सेवन से डिवाइड हो जाता है। तो सेवन से Divisibility टेस्ट के मैंने तीन तरीके बताए आपको। पहला तरीका वो है, सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें ये चेक करना है कि क्या नंबर छः छः बार रिपीट तो नहीं हो रहा, रिपीट हो रहा है तो सेवन से डिवाइड हो जाएगा। क्या नंबर तीन तीन बार रिपीट तो नहीं हो रहा, तीन तीन बार रिपीट हो रहा है तो वो भी सेवन से डिवाइड हो जाएगा। और तीसरा सबसे मतलब थोड़ा सा डिफिकल्ट तरीका है जो मैंने अभी सब इससे पहले बताया था आपको, तीसरे में वो आपको वो चेक करना है। ठीक है, अभी बात करते हैं हम एट का Divisibility टेस्ट। तो एट के Divisibility टेस्ट की दो कंडीशन है। पहली कंडीशन क्या है कि जैसे फोर का चेक किया था हमने, तो इसके लास्ट में जो तीन जीरो हो, किसी नंबर के लास्ट में अगर तीन जीरो हो तो वो नंबर एट से डिवाइड हो जाएगा। और अगर लास्ट की तीन डिजिट, अगर लास्ट की तीन डिजिट उसकी एट से डिवाइड हो रही हो तो वो नंबर भी एट से डिवाइड हो जाएगा। जैसे आ, मान लेते हैं हम क्या, जीरो सिक्सटी फोर, तो ये नंबर जो है जीरो सिक्सटी फोर, अगर लास्ट की तीन डिजिट इसकी एट से डिवाइड हो रही होंगी तो नंबर भी एट से डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, बड़ा सिंपल सा तरीका है। तो यहाँ पे हम एक कॉमन पैटर्न देख रहे हैं कि अगर आ, हमने फोर से Divisibility टेस्ट पढ़ा, टू स्क्वायर होता है फोर और एट क्या होता है, टू क्यूब होता है। तो यहाँ पे हमने दो जीरो पढ़े, यहाँ पे हमने तीन जीरो पढ़े, है ना। इसी तरह से two to the power four, two to the power four मतलब सिक्सटीन। तो अगर फोर जीरो हो, मतलब सिक्सटीन का Divisibility टेस्ट कैसे निकालेंगे कि अगर लास्ट में या तो फोर जीरो हो या लास्ट की चार डिजिट सिक्सटीन से डिवाइड हो जाती हो, तो ये हो जाएगा सिक्सटीन का Divisibility टेस्ट। इसी तरह से two to the power five कितना होता है, थर्टी टू होता है। थर्टी टू का Divisibility टेस्ट क्या हो जाएगा, या तो लास्ट की पांच डिजिट जीरो हो या लास्ट की पांच डिजिट आपकी थर्टी टू से डिवाइड हो जाती हो। तो ये एक कॉमन तरीका है टू की पावर समथिंग का Divisibility टेस्ट निकालने का, ठीक है। तो इजी है, बहुत आसानी से कर सकते हो। ओके, अभी हम पढ़ते हैं 9 का Divisibility टेस्ट। जैसे 3 का Divisibility टेस्ट पढ़ा था, ऐसे ही 9 का Divisibility टेस्ट भी है। तो 9 के Divisibility टेस्ट में क्या करना है, जैसे मान लो नंबर है आपके पास 1 2 3 4 5, ये कोई नंबर है 6, ये कोई नंबर ले लिया हमने। अब क्या करेंगे, इसका सम देखते हैं कितना होता है। 1 प्लस 2 प्लस 4 प्लस ये हो जाएगा आपका 6 प्लस 5 11, 11 प्लस 5 4 15, 15 और 6 हो जाएगा 21। तो क्या 21 9 से डिवाइड हो जाता है? नहीं होता है, ठीक है। तो ये 9 से डिवाइड नहीं होगा ये नंबर, समझ गए बात। तो जैसे तरीका हमने 3 के लिए अप्लाई किया था, वैसे ही तरीका हमने 9 के लिए भी अप्लाई किया है। उसके बाद हम पढ़ेंगे 10 से Divisibility टेस्ट। 10 का Divisibility टेस्ट बहुत सिंपल है। जिस नंबर के लास्ट में 0 होती है, मतलब उसका यूनिट प्लेस अगर 0 होता है तो वो नंबर 10 से डिवाइड होगा, अदरवाइज नहीं होगा। बहुत सिंपल सा तरीका है। जैसे 1 2 3 4 5 6 0, इसका जो लास्ट का डिजिट है वो क्या है, 0 है, तो ये नंबर 10 से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। अभी पढ़ेंगे हम 11 का Divisibility टेस्ट। 11 का Divisibility टेस्ट जैसे मान लेते हैं ये कोई नंबर हमने लिख दिया, ठीक है। अब इसमें हमें क्या करना है कि आपको यहाँ पे चीज़ें फॉलो क्या करनी है कि ये आपका फर्स्ट डिजिट है, ये आपका सेकंड डिजिट है, ये थर्ड डिजिट है, ये फोर्थ डिजिट है, ये फिफ्थ डिजिट है और ये आपका सिक्स्थ डिजिट है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास टोटल कितनी डिजिट है, सिक्स्थ डिजिट है। तो आपको करना क्या है कि सबसे पहली डिजिट लेनी है, फिर दूसरी डिजिट छोड़ दो, तो ये वाली डिजिट आ गई, ये वाली डिजिट छोड़ दी आपने, पहली डिजिट ली, फिर तीसरी डिजिट ली, फिर ये चौथी छोड़ दी आपने, पांचवी डिजिट ली। अब इनको क्या करो आप, इन सबको ऐड कर दो। तो 2 प्लस 4 प्लस 6 कितना आ गया, 6 प्लस 4 10, 10 प्लस 2 आ गया 12, ठीक है। अब क्या करो, जो डिजिट आपकी छूटी हुई है उन डिजिट को ऐड कर दो। तो 1 प्लस 3 प्लस 5 ये कितना आ गया, 5 प्लस 3 8, 8 प्लस 1 9 आ गया, ठीक है। अब दोनों का डिफरेंस कर दो, तो 12 माइनस 9 कितना आ गया, 3 आ गया। तो ये डिफरेंस अगर, ये डिफरेंस अगर या तो 0 आ रहा है तो या तो 0 हो या मल्टीपल ऑफ 11, मल्टीपल ऑफ 11, ये दो कंडीशन में ही आपका जो नंबर है वो 11 से डिवाइड हो पाएगा। <clears throat> अगर मान लेते हैं कि डिफरेंस जो है 0 हो जाता, तो 0 हो जाता मतलब 11 से नंबर डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। अगर ये 0 ना बने, मल्टीपल ऑफ 11 बन जाए, जैसे ये डिफरेंस अगर 11 हो जाता, 22 हो जाता, 33 हो जाता, 44 हो जाता, तो भी ये नंबर 11 से डिवाइड हो जाता। तो ये मैंने कुछ कोशिश की है आपका Divisibility टेस्ट की। ये 2 से लेके और 11 तक के Divisibility टेस्ट हैं। सिंपल तरीका है, आराम से आप चेक कर सकते हो इसको। बहुत सारे competitive exams में और क्वेश्चंस को सोल्व करने में ये यूज़ होगा।
लेक्चर पूरा देखा आपने, आई होप कि आपको बहुत अच्छे से मैं समझा पाया होऊंगा। तो अगर इस चैनल में आगे भी आपको अपडेट चाहिए तो मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा ज़्यादा लोगों तक इस मुहिम को पहुंचाइए जिससे कि मैक्सिमम लोगों तक बेनिफिट पहुंच सके। Thank you very much. देखते रहिए math kingmaker.